जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी और बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ, वो है बथुआ आलू के पराठे। बथुए को काटना बहुत ज्यादा टिपिकल होता है, लेकिन मैंने आपके साथ इसका बहुत ही इजी वे शेयर करा है। उम्मीद है आपको जरूर अच्छा लगेगा, क्योंकि इस रेसिपी को आप चाहे तो ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, बंच में बना सकते हैं, लंच में बना सकते हैं और चाहे तो डिनर में बना सकते हैं। बथुए आलू के पराठे और रायता खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बेस्ट कॉम्बिनेशन भी है। ये रेसिपी और तरीका आपको दोनों अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर नए मेहमान हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को समय पर मिलता रहे।
सर्दियों के लिए एकदम परफेक्ट, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाने के लिए मैंने लिया है ये बथुआ। और सबसे पहले हम बथुए को साफ कर लेंगे। बथुए को मैंने साफ कर लिया है और जो इसमें मोटी डंडियां थी वो फेंक दी हैं। और उसके बाद हम बथुए को दो तीन पानी के साथ बहुत अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारी मिट्टी होती है। बथुए को धोने के लिए आप एक बड़े बर्तन में बहुत सारा पानी ले लें और उसमें इस तरीके से बथुए को डाल दें, क्योंकि डायरेक्ट टैप के नीचे बथुआ उतना अच्छा साफ नहीं हो पाता, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा मिट्टी होती है। ये मैंने दो सौ पचास ग्राम बथुआ लिया है और जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है। इसमें से थोड़ा सा बथुआ हम रायते के लिए उबलने के लिए रख देंगे, जिसे मैं माइक्रोवेव में उबलने के लिए रख रही हूँ। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में भी उबाल सकते हैं। तीन से चार मिनट में ही बथुआ उबल जाता है। ये बथुए को थोड़ा सा पानी डालकर माइक्रोवेव में रख दिया है और बस माइक्रोवेव को ऑन कर देंगे। हम इसमें चार मिनट का अलार्म लगा देते हैं और चार मिनट में ही बथुआ उबल जाएगा। उसके बाद बाकी के साफ करे हुए बथुए को मैंने एक मिक्सी के जार में डाल लिया है और इसे कुछ सेकंड तक हम पीसेंगे। हमें इसे बहुत ज्यादा बारीक नहीं पीसना है और आप चाहें तो ये काम चॉपर में सकते हैं। और बथुआ पीस चुका है और आप देख सकते हैं कि मैंने इसे बहुत ज्यादा बारीक नहीं पीसा है। देखिए, हमने ये जो बथुआ उबलने के लिए रखा था ये भी उबल चुका है और इसे हम मिक्सी में डालकर एकदम बारीक पीस लेंगे। साथ ही इसमें डाल देते हैं दो हरी मिर्च, जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है। और रायते के लिए मैंने लिया है ये चॉपर, साथ ही ले लिया है घर का जमा हुआ गाढ़ा दही। इसे चॉपर में डाल देते हैं और कुछ ही सेकंड के लिए हम चॉपर को चला देंगे। दही जो था वो बहुत अच्छे से चलकर एकसार हो चुका है। चॉपर में काम बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से हो जाता है। दही अच्छे से चल चुका है और जो बथुआ हमने पीसा था वो भी अच्छा ठंडा हो चुका है। और बथुआ पीसते हुए हमने इसमें मिर्चें डाल दी थी, इसलिए अब हमें इसमें मिर्च डालने की जरूरत भी नहीं है। तो बथुए के रायते का टेस्ट अपने आप में ही बहुत अच्छा होता है, लेकिन मुझे बथुए के रायते में बूंदी बहुत ज्यादा पसंद है, इसलिए ये मैंने डाल दी इसमें दो से तीन टेबलस्पून जितनी बूंदी।
अगर आपको बहुत ज्यादा जल्दी है तो आप बूंदी को हल्के से गर्म पानी में डालिए और उसके बाद डाल दीजिए, रायता हाथ के हाथ तैयार हो जाएगा। और अगर थोड़ा सा समय है तो आप इस तरीके से डालिए, इससे टेस्ट ज्यादा अच्छा आता है। और ये डाल दिया टेस्ट के हिसाब से नमक, भुना हुआ जीरे, अच्छे से मिक्स कर लिया और ये हमारा रायता बनकर तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसमें बिल्कुल थोड़ी सी चीनी डाल सकते हैं। चीनी के बाद में रायता खट्टा नहीं होता, लेकिन आजकल ठंड पड़ रही है इसलिए मैं इसमें ऐसा कोई सामान नहीं डाल रही हूँ। पराठों को स्टफ करने के लिए मैंने लिया है ये चार पांच उबले हुए आलू, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। और सबसे पहले हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं। हम आलू को स्टफ करने वाले हैं और जो हम आटा लगाएंगे उसमें भी नमक डालेंगे, इसलिए नमक आप देख कर डालें। आधा टीस्पून लाल मिर्ची डाल देते हैं, तीखा अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये डाल देते हैं दो हरी मिर्च, जिसे एकदम बारीक बारीक काट लिया है। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देते हैं। पराठों में कसूरी मेथी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और थोड़ा सा डाल दिया हरा धनिया। और इन सब चीजों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो चम्मच से मिक्स कर सकते हैं, मैं हाथ के साथ ही इन्हें अच्छे से मिक्स कर लूंगी। उसके बाद मैंने लिया है ये नॉर्मल गेहूं का आटा और इसे डाल दिया एक टीस्पून जितना नमक। और उसके बाद हमने ये जो कच्चा बथुआ पीस कर रखा था इसके साथ हम इसका डो लगा लेंगे। एक टीस्पून जितना कुकिंग ऑयल भी डाल देते हैं। इस तरीके से आप जब भी भरवा परांठे बनाएं और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लें तो परांठे ज्यादा खस्ता बनते हैं और खाने में ज्यादा टेस्टी लगते हैं। जब हम बथुए के परांठे बनाते हैं तो बथुए को साफ करते हैं और उसके बाद काटते हैं, और काटने में बहुत ज्यादा मेहनत और समय जाता है। लेकिन अगर आप इस तरीके से मिक्सी में बथुए को पीसकर पराठे बनाते हैं, टेस्ट भी अच्छा आता है और समय और मेहनत भी बहुत ही कम लगती है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और बिल्कुल जैसा हमें पराठों के लिए डो की जरूरत होती है वैसा ही डो लगा लेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने बथुए को मिक्सी में पीसा है, लेकिन उतना ज्यादा बारीक नहीं किया है कि वो बिल्कुल पेस्ट बन जाए। ये बिल्कुल उसी तरीके का टेक्सचर है जैसे कि कटे हुए बथुए का आता है। आप इस तरीके से ये ट्रिक एक बार जरूर आजमाएं, आपको जरूर पसंद आएगी। और डो भी हमारा ऑलमोस्ट लगकर तैयार हो गया है। आप कभी भी आलू के भरवा परांठे बनाएं तो पहले आलू की पिट्ठी तैयार करें और जिस टेक्सचर की आपकी आलू की पिट्ठी हो बिल्कुल उसी टेक्सचर का आप डो लगाकर तैयार करें। इससे आपके परांठे कभी नहीं फटेंगे। मैं बथुए में आलू स्टफ आलू को स्टफ करके परांठे बना रही हूँ और आप चाहें तो सिर्फ बथुए के परांठे बना सकते हैं, ये भी खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। डो को मैंने दस मिनट के लिए रेस्ट होने रख दिया था और डो रेस्ट कर चुका है। और अब बारी है परांठे बनाने की। उसके लिए हम जैसे नॉर्मल पराठा बनाते हैं बिल्कुल उतना ही बड़ा मैंने इसमें से एक पेड़ा तोड़ लिया है। उसे हल्का सा सूखे आटे में कोट कर लेंगे, थोड़ा सा फैला लेंगे और दो से ढाई इंच के व्यास में हम उसे बेल लेंगे। और जितना हमने आटे का पेड़ा लिया था बिल्कुल उतना ही बड़ा हम ये आलू का पेड़ा भी ले लेते हैं। प्रेस करेंगे और इस तरीके से चुन्नटे बनाते हुए हम इसको अच्छे से बंद कर लेंगे। हल्का सा प्रेस कर देंगे जिससे आलू चारों तरफ हो जाएगा। फिर से सूखे आटे में कोट करेंगे, हल्का सा फिर से प्रेस कर लेते हैं। बेलते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आप किनारों से अच्छे से बेलें और बीच थोड़ा सा मोटा रहने दें। ये देखिए पराठा बेलकर तैयार हो गया है। ये नॉर्मल पराठे की अपेक्षा थोड़ा सा मोटा है क्योंकि हमने इसे आलू से स्टफ किया है। इसी बीच मैंने तवे को गरम कर लिया था और तवा गरम है, पराठे को इस पे प्लेस कर देते हैं। एक और बना लेते हैं। पेड़ा लिया, सूखे आटे में कोट किया, थोड़ा सा बेल लिया लिया स्टफ कर दिया, फिर से सूखे आटे में कोट किया और हमारा ये पराठा भी अच्छे से बेलकर तैयार हो गया है। और इसी बीच जो हमने पराठा सीखने के लिए रखा था एक तरफ से हल्का सा सीख चुका है, टर्न कर देंगे। पराठा दूसरी तरफ से भी हल्का सा सीख चुका है। अब इसकी ऑयलिंग कर देते हैं। आप इन पराठों को चाहे तो कुकिंग ऑयल के साथ सेक सकते हैं, चाहे तो आप देसी घी से सेक सकते हैं और चाहे आप बटर के साथ सेक सकते हैं। मैंने कुकिंग ऑयल के साथ सेक रही हूँ। हम पराठे को उलट पलट कर जब तक सेकेंगे जब तक पराठा अच्छे से सीख नहीं जाता। और देखिए पराठा अच्छा फूल गया है और हमारा ये बथुए आलू का स्टफ पराठा दोनों तरफ से बहुत ही अच्छा सीख चुका है और इसे हम प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे। सेम प्रोसेस से एक और सेक लेते हैं। ये मैंने एक चारकोल को गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही पराठा हल्का सा ड्राई होता है उसे टर्न कर देंगे और देखिए पराठा दूसरी तरफ से हल्का सा सीख गया है। पराठा अच्छा सा फूल चुका है, यानी वो दूसरी तरफ से भी अच्छा सीख चुका है और इसकी भी ऑयलिंग कर देते हैं। ऑयल आप अपने मन से थोड़ा सा कम या ज्यादा लगा सकते हैं।
और सिर्फ एक मिनट में ही पराठा दोनों तरफ से बहुत अच्छा सीख चुका है। इसे भी प्लेट में ट्रांसफर कर लेते हैं। और ये जो चारकोल गर्म होने के लिए रखा था, ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छा गर्म हो गया है। रायते में मैंने एक कटोरी रखी, कटोरी में ये मैंने चारकोल रख दिया और इस जलते हुए चारकोल में हम डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी और इस घी पे ही हम डाल देंगे थोड़ी सी हींग और तुरंत ही हम इसे कवर कर देंगे, जिससे सारा धुआं इसी में रहेगा और धुआं की अच्छी खुशबू हमारे रायते में हो जाएगी। और करीब एक से डेढ़ मिनट हो चुका है और धुआं निकलना बंद हो चुका है। बस ये कटोरी को हटा देंगे और ये बहुत ही टेस्टी और धुआं वाला रायता हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही परफेक्ट, चाहे आप नाश्ते में बनाएं, खाने में बनाएं या डिनर के लिए, एक पूरी थाली बनकर तैयार है। इसके साथ जो मैंने चटनी बनाई है, ये नॉर्मल धनिया की चटनी नहीं है, ये थोड़ी डिफरेंट स्टाइल की चटनी है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप इस तरीके की चटनी की रेसिपी देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं बहुत जल्द इस धनिया की चटनी की रेसिपी भी अपलोड कर दूंगी। बहुत ही टेस्टी और एकदम हरियाला हमारा ब्रेकफास्ट कह लीजिए, लंच कह लीजिए या डिनर बनकर तैयार है। आप इसे किसी भी समय बना सकते हैं। ये हर समय खाने के लिए एकदम परफेक्ट है। इस हरियाली थाली की रेसिपी और तरीका अगर आपको भी अच्छा लगा हो तो प्लीज अपना फीडबैक जरूर दें।
बहुत ही इजी वे में बने हुए लेकिन बहुत ही टेस्टी हमारे बथुए आलू के पराठे और रायता बनकर तैयार है। मैंने इन्हें थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में बनाया है, पर यकीन मानिए खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी है। रेसिपी और तरीका आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर नए मेहमान हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को समय पर मिलता रहे। Thank you.